बहुत ही आसान तरीके से आप अपने bathroom की या किचन के nal ko kaise चमका सकते हैं, तो चलिए देखते हैं। इस नल की जो हालत थी पहले वो कैसी थी, तो आप देख सकते हैं ये कितना गंदा हो चुका था और इसको मैंने बहुत ही आसान तरीके से साफ़ किया है। तो एक चम्मच मैंने इसके अंदर ले लिया है कपड़े धोने का पाउडर और साथ ही डाल रही हूँ एक चम्मच मीठा सोडा और एक चम्मच डाल रही हूँ इसके अंदर मैं harpic और एक चम्मच इसके अंदर मैं डाल दूँगी वाइट विनेगर। इसको तुरंत अप्लाई कीजिए, इसको रखिएगा मत। तो चलिए इसको हम लगा लेते हैं अपने नल के ऊपर। आप एक बार लगाएं या दो बार लगाएं, उसके बाद आप इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि कोई जो उसका मैल है ना वो अच्छे से फूल जाएगा। तो यहाँ देखिए मैल अच्छे से फूल चुका है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से मैल फूल चुका है और अब आप इसे किसी भी लोहे के जूने से अच्छे से रगड़ के साफ़ कर दीजिए। ये बहुत ही आसान तरीका है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और अब आप देख सकते हैं नल और tiles कितने अच्छे से चमक गए हैं। आप एक बार यूज़ कीजिए इसे।